नमस्कार दोस्तों, हर हर महादेव आप सभी को और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है ना, ये महादेव भक्तों के लिए होने वाला है, क्योंकि हम आ चुके हैं सिगरा पे और आज दर्शन कराने वाले हैं आपको Mallikarjun महादेव जी के। मैं आई हुई हूँ अभी सिगरा महमूरगंज। जी हाँ, यह है सिगरा महमूरगंज और यही आपको आना है। और देख सकते हैं ये है रास्ता, लिखा पूरा यहाँ पे है गिरधर टीला सिगरा महमूरगंज रोड। और ये है Mallikarjun महादेव जी। आज दर्शन करवाते हैं, कोई जाके आपको धीरे अंदर देंगे, अंदर कैसे आना है, मंदिर कैसा है, मंदिर क्या ही मान्यता है, ये पूरी जानकारी आपको देने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से। बस आपको इतना करना है, वीडियो को शेयर करना है और महादेव भक्त की वीडियो पहुँचे इतना हमारे ऊपर एहसान कर देना है। देख सकते हैं हमने रख कर ली अंदर से एंट्री। रोड से मुश्किल 10 कदम की दूरी पर ही मिलेंगे आपको Mallikarjun महादेव। कदम अंदर ही आपको आना है और आने के साथ यहाँ पे मंदिर प्रांगण आपको दिख जाएगा। ये सबसे ऊंचा मंदिर पूरे बनारस का हमारे Mallikarjun mahadev jyotirling है। जानते ही आप कि 12 ज्योतिर्लिंग हमारे बनारस में है, 12 ज्योतिर्लिंग पूरे पूरे बनारस में हमारे मौजूद है। जी हाँ दोस्तों, और 3-4 तो मैंने आपको दिखाई चुके हैं। यहाँ पर अगर काशी विश्वनाथ बाबा है तो यहाँ Mallikarjun महादेव जी भी हैं। इस मंदिर की जानकारी बहुत लोगों को अभी भी नहीं है, जो बनारस से रहने वाले हैं उनको तक की जानकारी इस मंदिर के बारे में नहीं हो पाई है कि मंदिर में कहाँ है, मंदिर में आना कैसे है। उनको सिर्फ काशी विश्वनाथ के मंदिर की जानकारी है, यहाँ Mallikarjun की जानकारी तो बहुत लोगों को है ही नहीं, क्योंकि 12 ज्योतिर्लिंग हमारे बनारस में मौजूद है, ये किसी को पता ही नहीं है। देख सकते हैं कि मंदिर यहाँ 5 बजे ही खुलता है, जो टाइम था देख करके आप लोग आइएगा। और ये 84 सीढ़ियाँ हैं जो दर्शाती हैं 84 कोटि जन्मों से आप बच जाएंगे अगर दर्शन आपने यहाँ पे कर लिए तो। आज दर्शन करवाते हैं और देख सकते हैं कि यहीं से आपको एंट्री करनी है। 4 जो सीढ़ियाँ हैं ना वो दब चुकी हैं अभी, क्योंकि यहाँ पर काम चल रहा है, डेवलपमेंट धीरे हो रहा है, हर मंदिरों का हो रहा है, तो यहाँ भी हो रहा है। जो 4 सीढ़ियाँ दब चुकी हैं, लेकिन अभी भी ऐसी सीढ़ियाँ मौजूद है जहाँ की आपको पार करनी होंगी। आज दर्शन करवाते हैं और पूरी जानकारी यहाँ देते हैं यहाँ के पंडित जी से। ये देखिए कुल 84 सीढ़ियाँ हैं, 2 सीढ़ियाँ दब चुकी हैं और सिर्फ बची हैं अब 82 सीढ़ियाँ, जिनको पार करके आपको आना है। यह है महादेव का मंदिर प्रांगण जो कि इतना भव्य है। और दर्शन पहले कराते हैं आपको हम, दर्शन करते हुए करिए आप। यहाँ पर रविदास जी के, संत रविदास जी की, ये कुछ दिन पहले अभी हमने इनकी जयंती मनाई है। ये देख सकते हैं, दर्शन करिए आप संत रविदास जी के। और मंदिर प्रांगण बस अब खुल ही रहा है। ये देख सकते हैं सभी लोग इंतज़ार कर रहे हैं महादेव के दर्शन पाने के लिए, व्याकुल भय हुए हैं।
देखिए कितना प्यारा गाइस मंदिर है। और अभी कुछ दिन पहले यहाँ रंग रोगन भी हुआ है। तो गाइस फिर से बोलना चाहूँगी, अगर आपको यहाँ मंदिर में आना है तो थोड़ा मंदिर का टाइम देखते हुए, जैसे बनारस के हर मंदिर का टाइम बना हुआ है, 7 से सुबह 11 बजे तक, 1 बजे तक खुला होता है। तो वैसे यहाँ भी दोपहर के 1 से शाम के 5 बजे तक मंदिर हमेशा बंद होता है। तो 5:30 के बाद ही आप मंदिर में आने की कोशिश करिएगा। दर्शन बड़े आराम से आपको यहाँ कोई उतना कोई खास भीड़ भाड़ नहीं होता है, क्योंकि मंदिर अभी इतना जागरूक लोग कर ही नहीं पा रहे हैं, सो जानकारी ही नहीं हो पा रही कि मंदिर है कैसा, मंदिर में आना कैसे है। एंट्री करने के साथ ही यहाँ पर पूरी ही बातें लिखी गई है, सारे कुछ लिखा गया है कि क्या है मान्यता है मंदिर के। द्वादश ज्योतिर्लिंग यात्रा मल्लिकार्जुन महादेव मंदिर है ये हमारे बनारस का। काशी विश्वनाथ मंदिर तो है ही है, लेकिन यहाँ पे कई सारे ज्योतिर्लिंग हैं जो हमारे बनारस में मौजूद है। जैसे केदारेश्वर महादेव जी भी हैं, यहाँ पे ओमकारेश्वर महादेव जी हैं और ये है मल्लिकार्जुन महादेव जी। आइए दर्शन करवाते हैं, बहुत बातें हो गई। 12 ज्योतिर्लिंग के नाम यहाँ पर दिए गए हैं और 12 ज्योतिर्लिंग हमारे बनारस में मौजूद है। दर्शन में भाई मैं आपको सारे मंदिर कराती रहूँगी, बस आपको वीडियो को शेयर जरूर करते हैं ताकि हमारे मनोबल बढ़े और हम ऐसे काम करते रहे और आप सबको दर्शन कराते रहें सारे मंदिरों के अपने बनारस के। गाइस हमने वहाँ तक सीढ़ियाँ पूरी तय कर ली और अब चलना है थोड़ा और ऊपर। जैसा कि मैंने कहा आपको 84 सीढ़ियाँ पार करनी है, तो 84 सीढ़ियाँ पार करनी होगी। आइए चलते हैं ऊपर। गाइस देख सकते हैं ये सबसे ऊंचा मंदिर है पूरे बनारस का हमारे, जो इतनी ऊंचाई पे बना हुआ है। देखिए ये पूरी सीढ़ियाँ आपको क्रॉस करके आनी है। यह है दक्षिणामुखी हनुमान जी का मंदिर। जय श्री राम। और बहुत दर्शन दुर्लभ होते हैं दक्षिणामुखी हनुमान जी के करने में। गाइस देखिए हमारा सौभाग्य है कि हम आ पहुँचे। जय श्री राम। यह है दक्षिणामुखी, यानी कि इनका मुख दक्षिण की तरफ खुलता है और यह है दक्षिणामुखी बजरंग बली हमारे। और यहाँ पर राम दरबार भी है, यहाँ प्रभु श्री राम है, मैया है और यहाँ पर उनके भ्राता जी हैं। दर्शन करिए आप राम दरबार के, जहाँ हनुमान होंगे वहाँ श्री राम तो होंगे ही होंगे। तो देख सकते हैं यहाँ दक्षिणामुखी हनुमान जी का मंदिर है। आइए चलते हैं, कुछ और दिखाते हैं कि और कौन कौन से मंदिर है। जय हर हर महादेव, हर हर महादेव। तो दर्शन करिए आप मल्लिकार्जुन महादेव जी के और अपने हाथों से महादेव को जल अर्पित करिए। हर हर महादेव। और महादेव के ठीक सामने गणेश जी भी हमारे अवतरित हैं, देख सकते हैं। बनारस में सारे मंदिर मौजूद हैं, मल्लिकार्जुन महादेव जी भी हमारे बनारस में मौजूद हैं। और कितने लोगों को जानकारी ही नहीं थी इस मंदिर के बारे में। आइए रसा।
और यहाँ साथ में दर्शन करिए आप माँ काली के, भव्य रूप में यहाँ माँ विराजमान है। और पूरा ये मंदिर काफ़ी बड़ा है और अभी नवीनीकरण धीरे हो रहा है, कुछ हुआ है कुछ बाकी है, ठीक है, धीरे काम चल रहा है क्योंकि बनारस के सभी मंदिरों में कार्य धीरे चल रहा है। पर हाँ, अभी भी कुछ चीज़ें हैं जो बननी चाहिए, जैसे कि बहुत टूट टाट हो गया है तो वो जल्दी जल्दी मरम्मत हो जाएगी। महादेव का मंदिर है बनारस में, कई लोग आते हैं दर्शन करने, बाहर बाहर से आते हैं, तो ये टूटा फूटा सा अच्छा तो लगता नहीं है ना उनको। मैं क्या बोल रहे थे आप?
मतलब यहाँ एक बाबा थे, वो क्या नाम है, ओझा टाइप के थे। तो यहाँ पर ये बाथरूम बना रहे थे।
जी जी। अच्छा।
तो ये हम लोग मोहल्ले के हैं, यहाँ पर देखभाल हम लोग ही करते हैं अभी। तो क्या नाम है, तो हम लोग विरोध किए कि ये यहाँ नहीं बनना चाहिए क्योंकि ये गलत है, क्योंकि बाबा हमारे बगल में और यहाँ बाथरूम बनेगा।
जी जी बिल्कुल। जी जी, बहुत बड़ा काम आपने किया।
तो वही चीज़ होगा, वही चीज़ बंद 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 कर दिया, पूरा बंद हो
हाँ, तो बाथरूम तो बन चुका, आपने मना कर दिया, बंद करवा दिया आप लोगों ने,
ओपन होने नहीं।
गया, पूरा बंद हो गया।
बहुत ही सही काम किया। ये होती है महादेव की भक्ति, कुछ गलत होता है तो।
अरे हम लोग बाबा के नगरी में है और ये हमारा ना, ये मंदिर हम यही जानते हैं कि 500 साल पुराना मंदिर है।
भैया क्या जानते हैं इस मंदिर का, कुछ हमें बताइए। जी।
और ये नीम का पेड़ देख रहे हैं, 400 साल पुराना मंदिर ये पेड़ है।
अच्छा। जी जी।
और यहाँ पर से एक गुफा गई है सीधे, जो वो सामने वहाँ निकलती है, क्या पर भैया, दशाश्वमेध।
अच्छा। दशाश्वमेध। जी।
हाँ, और यहाँ 84 सीढ़ी ऊंचा मंदिर है। यहाँ पर बनारस में और कहीं इतना ऊंचा मंदिर नहीं मिलेगा आपको।
बहुत ही अद्भुत मंदिर
अच्छा।
ये 12 ज्योतिर्लिंग में
है।
टीला पे है ये, टीला के नाम से।
है। हाँ, ये 12 ज्योतिर्लिंग में आता है, Mallikarjun.
जी हाँ, फेमस था टीले के नाम से।
जी जी जी।
त्रिपुरांत दो नाम से है, त्रिपुरांतकेश्वर महादेव, Mallikarjun Mahadev.
अच्छा, या क्या लगता है कि जानकारी लोग को नहीं हो रही इस मंदिर के बारे में?
ये बहुत अद्भुत। एक्चुअली थोड़ा सा अंदर होने के कारण, ये थोड़ा सा मोहल्ले के अंदर होने के कारण
मैं अंदर टाइप का कारण, मतलब मोहल्ले के अंदर होने के कारण ना, इसलिए।
जी।
लोगों को नहीं जानकारी थी। अभी आज के डेट में ऑनलाइन के ज़रिए सभी को पता चलता है, जैसे जैसे लोगों को पता चलता है वैसे वैसे।
जी जी, मीडिया के माध्यम से लोग आगे धीरे भी यहाँ पे आ रहे हैं। बहुत ही बढ़िया जानकारी दी। ये होती है महादेव की भक्ति। कुछ गलत अगर होता हुआ दिखे तो पहले उस पर आवाज़ जरूर उठानी चाहिए। तो देखिए आज दर्शन कुछ और कराते हैं आपको महादेव की। आपको हवन वगैरह करने के लिए भी स्थान मिल जाएगा। देखिए, और बहुत ही बढ़िया मंदिर बनाया है। पर हाँ ये है कि अभी भी कुछ लोग हैं जो कि मंदिर से अनजान हैं, तो उन्हीं के लिए वीडियो बन रहा है ताकि वो भी आ सके और दर्शन कर सकते हैं महादेव के अनंत रूपों का। आइए दिखाते हैं, एक मंदिर यहाँ मुझे और दिख रहा है, ये दर्शन वहाँ भी करवाते हैं। बैठने की भी जगह वगैरह बनी हुई है, तो आराम से दर्शन करने यहाँ थोड़ी देर आराम वगैरह कर सकते हैं। तो काफ़ी बड़ा और भव्य मंदिर है, लेकिन बस यही है कि थोड़ी जानकारी में कमी अभी भी रह रही है।
ये जो मंदिर है ये बहुत ही वर्षों पुराना मंदिर है। वो हमारे पूर्वजों को भी मूलतः अनुमान नहीं था कि ये मंदिर कब से है।
अच्छा
वो लोग भी बताते हैं कि उनके पूर्वज बताते थे कि मंदिर हमसे पहले का है, इतना पुराना है।
अच्छा, मतलब कितना बड़ा इतिहास है मंदिर कोई जानता ही नहीं है।
नहीं है, बस आदमी लम सम में बताता है 500 400 कि जैसे लोगों को दरमियान।
हाँ हाँ हाँ, मतलब बनारस कितना, काशी कितनी पुरानी तो किसी को पता ही नहीं है कि कब से काशी बसी हुई है। तो वैसे इस मंदिर की जानकारी किसी को अभी तक नहीं हो पाई।
ये भी एक इतिहास के पन्ने में ही छिपा था। अब लोगों को मीडिया के थ्रू लोगों को जानकारी हो रही है, सब आते हैं।
दबा था।
और है तो ये बहुत पुराना।
जी
ये जाता है सीधा दशाश्वमेध निकल जाएगा।
ये रास्ता?
ये रास्ता है, ये सुरंग है इसके अंदर।
अच्छा अच्छा अच्छा, ये सुरंग बना हुआ है, थोड़ा दिखाइए, सुरंग यहाँ बना हुआ है, थोड़ा दिखाइएगा सुरंग। और देखिए
नहीं, वो नीचे के पार्ट
लेकिन वही मतलब पैक हो गया है इस समय।
ये देख सकते हैं ये सुरंग बना हुआ है, ये जाता है पूरा, कहाँ बताया भैया आपने?
दशाश्वमेध घाट निकलता, दशाश्वमेध घाट
दशाश्वमेध घाट जाते रास्ता, मतलब यही से आप एंटर कर सकते हैं, दशाश्वमेध घाट निकल जाएंगे।
जी हाँ,
निकल जाते थे।
क्या बात है कि जानकारी हम लोगों को थी नहीं, और कोई
नहीं बीच में खतरा भी
मगर
इतनी बड़ी जानकारी आपको देगा भी नहीं।
है।
आज प्रेजेंट टाइम में उसको बंद कर दिया गया है, क्योंकि कुछ भी खतरा अंदर हो सकता है।
जी जी।
एक बाबा जी थे, जब वो गए फिर वापस कभी नहीं आए, तो उसके बाद से रास्ता बंद हो गया कि जब बाबा जी वापस रिटर्न नहीं आए तो क्या पता उसमें कुछ हो दिक्कत।
अच्छा भैया, हम लोग वीडियो बनाए हैं तो बताइए क्या कुछ चाहते हैं इस मंदिर के बारे में, कुछ सरकार की तरफ ये बात किस माध्यम पहुंचनी चाहिए, कुछ और चाहते हैं मंदिर के बारे में?
मैम देखिए ये है मालूम है, बड़ी बड़ी
यही है कि
मंदिर की सुधार और क्या होना चाहिए,
इमारत खड़ी हो गई यहाँ पे।
सुधार यही होना चाहिए, जैसे कि देखिए जगह जगह भी खंडित हो रहे हैं, तो उन सबों को थोड़ा सा बनना चाहिए।
है ना?
नीचे है ग्राउंड,
जी बहुत, हाँ बहुत खराब हो गए सब रास्ते बस।
दीदी ये
नीचे ग्राउंड
जी जी
खराब नहीं हुआ है,
खराब है।
जी।
अभी तो फ़िलहाल में गवर्नमेंट आई थी, ये सब थोड़ा बहुत मरम्मत, ये कलर वगैरह कराई थी,
बड़े बड़ी इमारत खड़ी हो गई ना, इसलिए दब गया।
अच्छा
चित्रकारी वगैरह कराई थी। बाकी काम जो रह जाता है समरसेबल वगैरह, नीचे देखेंगे वो जो कुआं है वो कृष्णा नदी से कांटेक्ट रखता है।
जी। अच्छा,
हाँ, वो कृष्णा कूप के नाम से फेमस है।
वो भी दिखाएंगे अभी आप लोगों को हम। भैया धन्यवाद आपको। ये जो सुरंग बना हुआ है जिसके बारे में बातें की गई हैं, वो सुरंग की जो सीढ़ियां हैं देखिए वो हम आपको दिखाते हैं इस कैमरे के माध्यम से। ये देखिए यहाँ पर सीढ़ियाँ बनी हुई है जो कि सीधा आपको दशाश्वमेध घाट ले जाएगी गाइस। मतलब ये कोई कही सुनी बातें नहीं है, ये सच्चाई है। ये सुरंग जो है कि बहुत अनोखी सुरंग है और जो यहाँ तक से गया वो वापस पलट के कभी नहीं आया। इसी वजह से इन सुरंग को अब बंद कर दिया गया है। तो कुछ इस तरह जानकारी देती जा रही हूँ अपने बनारस के मंदिरों के बारे में। जी भैया क्या बोले आप?
इस सुरंग से शीतला घाट, इस सुरंग से
अच्छा अच्छा, ये सुरंग आइए यहाँ दिखाते हैं आपको।
ये शीतला घाट जाता है।
जी जी।
बड़ी बड़ी इमारतों की वजह से।
सो गाइस देखिए बड़ी बड़ी इमारतें इतनी बन चुकी हैं, सुरंग जो दबते जा रहे हैं। देखिए ये जो रास्ता है ना सीधे शीतला मंदिर, ये शीतला घाट आपको ले जाएगा। तो दिखा सकते हैं आपको ये भी हम।
हाँ, उसमें कैमरा इस पर दिखाई देगा।
थोड़ा कैमरा जूम कर लीजिएगा आप। जी जो वहाँ वो शीशा लगा हुआ है, कांच के ऊपर दीवार बना हुआ है, वो बिल्डिंग वाली ब्लू वाली बिल्डिंग है। ये सीढ़ी पूरी खुलती है जाकर वहां तक, मतलब ये अंडरग्राउंड जो सीढ़ियाँ हैं गाइस, ये आपको यहाँ स्टार्ट होती है जाकर देखिए उतना दूर, इतनी बड़ी बिल्डिंग्स बन चुकी हैं, ये सब चीज़ें दबती जा रही हैं। तो इनको सुधार की और प्रचार की दोनों की बहुत ही ज़रूरत है गाइस। तो बस आपका सपोर्ट चाहिए ताकि हमारे बनारस में महादेव के मंदिर कहीं लुप्त ना हो जाए। इसके लिए आपको शेयर और लाइक ज़रूर करना चाहिए। बस मुझे जिम्मेदारी नहीं, आपकी जिम्मेदारी बनती है फ्रेंड्स कि आपको इस वीडियो को कैसे क्या करना है, शेयर करना है या इसको डिसलाइक करना है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब ये देखिए महादेव की भक्ति करने के 9 साल से यही टिके हुए हैं, ये कहीं और जाते आते नहीं है, ये यही रहते हैं। वाह भाई क्या बात है, महादेव सच्चे भक्त देखिए यही निकले, 9 वर्षों से यहीं पर टिके हुए हैं और कहीं और जाते नहीं है। वाह भाई।
तो गाइस ये दर्शन आप करिए मल्लिकार्जुन महादेव के मंदिर। देखिए मंदिर वगैरह खुल चुका है, मंदिर में आप चल रही है श्रृंगार वगैरह। थोड़ा सा एक बार फिर दर्शन करवा देते हैं आप लोगों को। शाम को 6 से रात के 9 बजे तक।
9 बजे तक,
अच्छा, और टाइम सुबह भैया
सुबह 7 से 1 बजे तक।
7 से 1 बजे तक, ठीक है। सो गाइस यही वो कुआं है, ये देखिए कुआं ढाक दिया गया है। यही वो कुआं है जो कि जाके कृष्णा नदी मिला हुआ है। देखिए भैया हम लोग के लिए दिखा रहे, खोल रहे, कितनी मेहनत कर रहे हैं। वाह भैया thank you. ये देखिए गाइस, ये देखिए, देखिए ये कुआं जाके सीधे कृष्णा नदी में मिला हुआ है और बहुत मान्यता है इस मंदिर की।
Welcome दीदी।
तो जो लोग बनारस के हैं या बनारस के बाहर के रहने वाले हैं उनको एक बार दर्शन करिए, दर्शन करने के बाद आपका ही इसे भला होने वाला है, आप बच जाने वाले हैं 84 कोटि योनियों से। तो कितनी बड़ी बात है इस मंदिर की। ये दर्शन कर रहे हैं आप मल्लिकार्जुन महादेव की द्वादश ज्योतिर्लिंग में जो कि हमारे आते हैं।
नहीं नहीं वही लिखा
तो इसी इस वीडियो को यहीं पे एंड करेंगे। जो सा प्यार दीजिएगा, लाइक सब्सक्राइब शेयर करिएगा जरूर, ये आपके हाथों में है। जी भैया।
इसको बंद करने वाले व्यक्ति यही है। नहीं नहीं।
<laughs> सही है, कोई गिर ना जाए।